तो अब बात करते हैं गाईस आपने टेबल बना लिया, डाकुमेंट क्रियेट कर लिया एक प्रॉपर वे में है इसको अगर आप किसी के फास शेयर करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे ठीक है तो आपको सिंपल क्या करना है यहाँ पे शेयर बटन बने किलिक करना है और इसको श अगर आप चाहते हो कि इस document के access आप limited period के लिए दो तो यहाँ पर add expiry करोगे और यहाँ पर date select कर सकते हो किस दिन आपका जो access है और expire हो जाए तो यहाँ पर आप select कर सकते हो जैसे 28th 5 के लिए मैं select करता हूँ तो इस मेहने के आकरी तारिक को इसका जो access है आटोमेटिकली लिप हो जाएगी और इसको मैं send कर सकता हूँ तो इस तरीके से भी आप इस file के access share कर सकते हैं